हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं ड्रग्स अफेक्टिंग कार्डियोवैस्कुलर फंक्शन का पार्ट टू, जो कि इम्पॉर्टेंट है for the university as well as for NEET MDS। और इसमें हमने डायूरेटिक्स ख़त्म कर लिया था, रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम इनहिबिटर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, सिंपैथेटिक इनहिबिटर्स कंप्लीट कर चुके हैं, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स लास्ट वाले वीडियो में मैंने कंप्लीट किया था। अभी हम पढ़ेंगे वेजोडायलेटर्स, जिसमें आर्टेरियोलर डायलेटर और आर्टेरियोलर और वीनो डायलेटर पढ़ेंगे, राइट। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले वेजोडायलेटर्स की अगर बात करें तो इसमें एग्जाम्पल आता है minoxidil और डाइऑक्साइड, ये दोनों हम लोग पढ़ेंगे अभी। तो ये क्या करता है, ये एक्टिवेट करता है पोटेशियम चैनल्स को। ये पोटेशियम चैनल्स को एक्टिवेट करता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पोटेशियम का इफ्लक्स होता है, पोटेशियम बाहर जाने लगता है। और हमें पता है कि पोटेशियम अगर बाहर जाता है तो या अंदर नेगेटिव हो जाता है और हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन हो जाती है मेम्ब्रेन में। तो hyper polarisation of vascular smooth muscle हो जाएगा, हाइपर पोलराइजेशन हो जाएगा। अगर एक बार हाइपर पोलराइजेशन हो गया तो वहाँ वेजोडाइलेशन होगा, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है। और ये ड्रग काम करेगा एंटी हाइपरटेंसिव की तरह। क्लियर हो गया, ये क्लियर है। तो वेजोडायलेटर्स ऐसे काम करते हैं। नाउ minoxidil के बारे में पढ़ते हैं। It is a powerful arteriolar dilator. तो ये एक आर्टेरियोलर डायलेटर है, पहले इंपॉर्टेंट याद रखना है। इट इज़ इफेक्टिव ओरली, ये ओरली बहुत इफेक्टिव होता है, टॉपिकल भी दिया जाता है बट ओरली ज़्यादा इफेक्टिव होता है ये। It causes reflex tachycardia, sodium और वाटर रिटेंशन। यहाँ पे एक ही प्रॉब्लम है इसकी, ये रिफ्लेक्स टेकीकार्डिया करता है, हार्ट रेट बढ़ा देता है। तो क्यों बढ़ाता है? क्योंकि सोडियम और वाटर का रिटेंशन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसी वजह से क्या होता है, minoxidil को बीटा ब्लॉकर्स और डायूरेटिक्स के साथ दिया जाता है, ताकि डायूरेटिक्स क्या करता है, वाटर और सोडियम को रिटेन होने देता नहीं है, निकाल देता है यूरिन के साथ। तो ये इसके साथ दिया जाता है ताकि रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया की प्रॉब्लम ना हो, ओके। और इसका टॉपिकल यूज़ किया जाता है ताकि हेयर ग्रोथ हो सके, मेल टाइप ऑफ बाल्डनेस, जो लोग गंजे होते हैं, जिनके बाल झड़ने लगते हैं बहुत सारे, उनमें ये यूज़ किया जाता है टॉपिकली, ठीक है, राइट। तो ये टैबलेट फॉर्म में आता है और ऐसे ये, अ, सॉल्यूशन फॉर्म में आता है, लगाने के लिए देते हैं, अ, सर पे ताकि हेयर ग्रो हो सके, राइट। नाउ diazoxide पढ़ते हैं। It is used in the treatment of hypertension, emergencies में यूज़ करते हैं, इसको इंट्रावीनसली दिया जाता है, ठीक है। तो इस जो ये जो ओरल सस्पेंशन है इसको इंट्रावीनसली हम लोग देते हैं, हाइपरटेंशन इमरजेंसी होती है तब। और इसका लॉन्ग ड्यूरेशन ऑफ एक्शन होता है, छः से चौबीस घंटे तक इसका एक्शन रहता है।
And it also relaxes uterine smooth muscles को भी ये रिलैक्स करता है। और इसका एडवर्स इफेक्ट सेम उसकी तरह है, रिफ्लेक्स टेकिकार्डिया ये भी करता है, हाइपरग्लाइसेमिया भी करता है और सोडियम और वाटर का रिटेंशन भी कर देता है ये, ठीक है। तो ये ऐसे फॉर्म में आता है, ओरल सस्पेंशन के फॉर्म में आता है। Now third example is hydra hydralazine example है। ये एक डायरेक्ट एक्टिंग आर्टेरियोलर डायलेटर है ये, इसको भी ओरली दिया जाता है, टैबलेट फॉर्म्स में आता है ये। And the side effects are reflex tachycardia, palpitation, sodium and water retention यहाँ भी हो रहा है, इसी वजह से इसको बीटा ब्लॉकर्स और डायूरेटिक्स के साथ हम लोग देंगे, ठीक है। नाउ बात करते हैं sodium nitroprusside, जो कि इंपॉर्टेंट है आपका, ये क्वेश्चन पूछता है यूनिवर्सिटी में, ध्यान से पढ़ना ये। तो sodium nitroprusside जो है वो एक पावरफुल आर्टेरियोलर और वीनो डायलेटर, दोनों ये साथ में याद रखना, ये एमसीक्यू पूछता है, ये एक पावरफुल आर्टेरियोलर और वीनो डायलेटर दोनों हैं। इट इज़ अनस्टेबल होता है ये और rapidly decomposes on exposure to light. बस यही इसकी प्रॉब्लम है कि ये लाइट में ना एक्सपोज हो जाता है, ये अनस्टेबल है। तो इसको ना हम लोग क्या करते हैं, फ्रेश बनाते हैं और इसको डार्क प्लेसेस में रखते हैं, डार्क बॉटल्स में रखते हैं ताकि ये सनलाइट से ना उड़े। So solution should be prepare fresh, जो मैंने बताया अभी। It has short duration of action होता है, इसलिए इसको आईवी इन्फ्यूजन करते हैं, इंट्रावीनसली इसको दिया जाता है। और जब हाइपरटेंसिव क्राइसिस हो जाते हैं तब इसको यूज़ किया जाता है sodium nitroprusside को, बहुत अच्छा एक्ट करता है ये। And can also be used to improve cardiac output in congestive cardiac failure. तो और कार्डियक आउटपुट को भी ये बढ़ा रहा है यहाँ पे, ठीक है। Now nitroprusside can cause severe hypotension. जब हम देंगे ना इसको इंट्रावीनसली, एकदम से वो बीपी कम कर देगा, तो सीवियर हाइपोटेंशन की प्रॉब्लम हो जाती है। इसलिए इसका बीपी को मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी है जब आप नाइट्रोप्रुसाइड दे रहे हो, sodium nitroprusside दे रहे हो, ठीक है। And prolong use can cause anorexia, nausea, vomiting, fatigue, ये सब तो होता ही है अगर आप प्रोलॉन्ग यूज़ करोगे। नाउ ये काम कैसे करता है मैं वो बताता हूँ, mechanism of action कैसे है। सो sodium nitroprusside जो होता है वो जनरेट करता है nitric oxide, relax vascular smooth muscles को वो रिलैक्स करता है, मतलब वेजो डायलेशन करता है। और जैसे वो अब कैसे कर रहा है, क्योंकि ये आर्टेरियोलर डायलेटर भी है, वीनो डायलेटर भी है, तो अगर वो वेन्स पे काम करेगा, वीनो डायलेटर होगा, तो वो क्या करेगा, pooling of blood in veins, veins में पुलिंग करेगा, जिसकी वजह से वीटन वीनस रिटर्न कम हो जाएगा, प्रीलोड कम हो जाएगा। तो ऑफकोर्स सी बात है, जब प्रीलोड कम हो जाएगा तो कार्डियक आउटपुट जाएगा भी नहीं, तो कार्डियक आउटपुट भी कम हो जाएगा, तो बीपी अपने आप कम हो जाएगा। सिंपल सिंपल तरीका है। वैसे ही आर्टेरियोलर डायलेटर में भी वैसे ही हो रहा है। तो आर्टेरियल डायलेटर में पेरीवेस्कुलर रेजिस्टेंस कम हो जा रहा है, आफ्टर लोड कम हो जा रहा है, तो बीपी भी कम हो जा रहा है। तो ये ऐसे काम करता है ये sodium nitroprusside.
तो आई होप आप समझ गए होंगे। अगर कुछ डाउट है तो मुझे पूछो, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूंगा। आप कमेंट करो मुझे, अगर मैं क्लिनिक से अगर फ्री रहा तो मैं आपको ज़रूर कमेंट करूंगा और उस अकॉर्डिंग समझाने की कोशिश करूंगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और एक दूसरे को समझाइए और पढ़िए, इससे ही हम लोग सीखते हैं। Okay, thank you so much.